दशहरे के मौके पर पंजाब के अमृतसर में एक बड़ा रेल हादसा हो गया, जहां पठानकोट से अमृतसर की तरफ आ रही एक ट्रेन ने रावण दहन देख रहे लोगों को रौंद दिया। इस हादसे में अब तक इकसठ लोगों के मरने की पुष्टि हो चुकी है, जिसमें हरदोई के सुरदीपपुर गांव के दो सगे भाई भी शामिल हैं। जानकारी के अनुसार जिस वक्त ये खौफनाक हादसा हुआ उस वक्त दोनों रेलवे ट्रैक से रावण देख रहे थे, जहां अचानक आई ट्रेन ने उनकी जिंदगी छीन ली। वहीं हादसे की सूचना मिलते ही पूरे गांव में मातम पसर गया।
ये हमारे मझले भाई के लड़के थे जो वहाँ फल फ्रूट लगाते थे
हम्म।
और वहाँ से तो दुर्घटना हो गई।
कैसे क्या पता चला आपको क्या बताया?
अब पता लगा कि वो, वो टेलीविज़न शाम को चलाया उतने खन उसमें आ गया।
क्या?
फिर फिर वहाँ से फ़ोन आओ यहाँ से फ़ोन लगाओ वहाँ से फ़ोन आओ कि दो जने तो ख़त्म हो गए हैं गाड़ी से ट्रेन से।
अच्छा ये
और वो, वो हमारे भाई गए और भौजाई गई।
हम्म। हम्म वो पता चला।
मेरे जेठ की लड़का लगत हैं और हुअन पंजाब में रहत हैं। और देखो हुअन गए हते वो मेला लगो हतो रावण फूको जात हुअन गए ट्रेन से ख़त्म हुई गए। लड़के भाई दुई हमारे जेठौत उनको पवन कुमार और गिरिंद।
क्या करते?
आपको बता दें कि दोनों मृत भाई अमृतसर में ठेला लगाकर फल बेचने का काम करते थे। फिलहाल दो बेटों को खोने वाले मां बाप सूचना मिलते ही अमृतसर रवाना हो गए हैं। वहीं घर में मौजूद परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है और पूरे गांव में मातम पसरा हुआ है। पंजाब केसरी टीवी के लिए हरदोई से आशीष द्विवेदी की रिपोर्ट।